प्राइम न्यूज देख रहे हैं आप प्राइम न्यूज में आपके साथ मैं हूँ साकित सुमन और प्राइम न्यूज में आद बात होगी पराकरम की जिहां जिसकी बानगी 18 साल पहले करगिल में लिखी गए थी 1999 में मई का महीना जब पाकिस्तान की तरब से हिंदुस्तान का भरोसा तोड़ा गया था भारत की पीठ पर छुरा घोपा गया था इस कारगिल वार से ठीक पहले भारत के ततकारिन प्रधान मंत्री अटल विहरी बाचपई बस लेकर के पहुंचे थे लाहौर और वहां उन्हो रहा था और दोस्ती की बात शुरू की गई थी और इस दोस्ती की जगह भारत को सामना करना पड़ा धोकी का इस युद्ध में भारत ने अपनी शक्ति का पर्चय दिया और पाकिस्तानी सेना को मुह की खानी पड़ी पाकिस्तान ने अपनी सेना मानने से जिसे इंकार भी क और आतंग के मसले पर उसे किसी की भी मद्यस्ता मन्जूर नहीं है इस जंग में भारत की तरफ से इस्तमाल किया गया वो फोर्स तो जिसकी धमक पाकिस्तान ने ना सिर्फ सुनी बलकि इस से वो थर आया भी जी हां और इस तोप की गूंज और उसके साथ-साथ जिस तरह किसे इस वक्त अपने मिसाइल देखा यह तमाम तोप मिसाइल सब का इस्तमाल किया गया था पाकिस्तान ने और पाकिस्तान को यह उम्मीद थी कि पहाड़ी पर होने की वज़ा से वो उन इलाकों पर हमीशा के लिए कबजा कर लेगा लेकिन वो यह आकने में विफल हो गया कि भ भारत की सामरिक ताकत बढ़ी कितनी है क्योंकि आज हमारे दोनों पड़ोसी मुल्क हमें अलग-अलग तरीके से आखे दिखा रहे हैं चलिटर टोलते हैं जरा अपनी मौजूदा ताकत को जाकते हैं अतित के शौर की उस कहानी को सबसे पहले आज पराकर्म में हम बात करेंगे क्यायग की जो रिपोर्ट्ससामने आई उसके बाद बातों ही बातों में बहुत तरह की बातें निकली और ये भी बताया गया कि किस तरीके से जो भारत में हत्यारों की तादात है थ्यारों की जो संख्या है जो असलाह है जो बारोध है वो किस तरीके से इस पर बैयानों का सिलतला भी शुरूआ ज़र देखिया जंग मरकर नहीं बलकि मार कर जीती जाती है और अपने दुश्मनों को मारने के लिए जरुरत होती है हथिया रोकी कैट की रिपोर्ट बताती है कि भारत को इसकी अदद दरकार है और ये मसला आज का नहीं है इसकी सत्यचा को जानने के लिए मौजुदा प्रधान मंत्री के उस बयान को सुनिए ये बयान उन्होंने तब दिया था जब वो गुजरात के मुखे मंत्री हुआ करते थे इंदुस्तान का सेना राय कहता है कि हमारे पास युद्ध के लिए बारूद नहीं है हमारे पास आमस नहीं है एंदुस्तान नहीं है प्रधान मंत्री जी कौन सी मजबूरी है आपकी कि देश की सेना के पाथ बारूत नहों? कौन से मजबूरी है आपकी कि जिसके कारण देश की सेना के पाथ आजुनिक सत्वर नहों? सवाल बहुत सारे खड़े होते हैं इस बयान को सुनने के बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये समस्या कोई आज की नहीं है ये उस दौर की बात है जब भारत में कॉंग्रिस का राज था उस दौर में भी कैग ने अपनी रिपोर्ट में इस बात की जानकारी दी थी जिसका जिक्र मौजूता प्रधान मंत्री वोट मांगने के दौरान किया करते थे लेकिन घड़ी की सुई एक बात फिर से घूमी है और वो भी 180 दिग्री और सकता के केंदर में इस बार आरोप लगाने वाले खुद नरिद्र मोदी जी है और फिर से क्याक की रिपोर्ट सामने आई जिसमें फिर से उसी बात को दोहराया गया है और कहा गया है कि सेना के पास गोला बारूत की कमी है और अगर जंग की नौबत आई तो महज 10 दिन में ही सारा असलहा खत्म हो जाएगा हाला कि क्या की रिपोर्ट को समाजवादी पार्टी के सांसाद राम गोपाल यादब ने राजसभा में उठाया तो रक्षा मंत्रे अरुन जेटली ने साब कर दिया ऐसी कोई बात नहीं है देश के पास असलाह की कोई कमी नहीं है तो दौप क्या थी कि रिपोर्ट कहती है कि युद्य के शिति में सेना के पास 10 दिन के लिए ही प्रयाप्ट गोला बारुद हैं इसमें ये भी कहा गया है कि 152 के गोला बारुद में से सिर्फ 20 विसदी वही संतोश जनक माना गया है दूसरी तरफ रक्षा मंत्री के सुर अलग हैं तीसरी तरफ सीमा चाहे भारत पाक का हो या भारत चीन का तनाव दोनों तरफ है इससे तर एक स्थिती ये भी है कि भारत खुद अपने लोगों से ही उलचा हुआ है तो ऐसे में समझना ये भी होगा कि अगर युद्ध जैसी स्थिती बनी तो हालाद कैसे होंगे प्यूर रिपोर्ट जनता पीव जी 18 साल हो चुके हैं और 18 साल के बाद अगर हम पीछे मुड़ कर देखते हैं तो शौरिक दिखता है महसूस किया जा सकता है एक छोड़े से ब्रिक के लिए रुक रहे हैं प्राइम न्यूस में जल लोटेंगे बहुत सारी और भी ऐसी बाते हैं जिन पर बात होंगी ब्रिक के बात प्रिक बास स्वागत है आप सुँ का बात प्राकरम की कर रहे हैं और जब बात प्राकरम की होती है तो एक बात और सामने आती है कि इस वक्त हिंदुस्तान का बहतर दोस्त है कौन एक तरफ अमेरिका तो दूसरी तरफ इसराइल के बात सामने आती है जी हाँ इसराइल हिंदुस्तान का दोस्त अभी जिस तरीके से सुर्ख्यों में आया इससे पहले 1999 में भी इसराइल ने करगिल युद्ध में बहुत बड़ी भूमी का निभाई थी शायद इस बात की जानकारी आपको है नहीं इस रिपोर्ट को देखिए आप इसराइल का कारगिल से कनेक्शन कैसे इसराइल ने पाकिस्तान को चटाई धूर करगिल युद्ध जिसके जरिये भारत ने शौर की एक ऐसी गाथा लिखी जिसके बारूदी हर्फ आज भी पाकिस्तान में धमाका कर रहे हैं लेकिन इस युद्ध के दोरान भारत को एक ऐसे दोस्त का साथ विला जिसने पूरे युद्ध की रूप प्रेखा ही बदल दी करगिल युद्ध के समय इसराइल भारत का भरोसे मंद साथी साबित हुआ था युद्ध में इसराइल ने भारत को जरूरी सैन सामग्डियों की आपूर्ती की थी भारत को लडाई के लिए मोटार, वोलाबारूत और लडाकोई मानों के लिए लेजर काइडेट मिसाइलों की जरूरत थी जब करगिल की चोटियों पर पाकिस्तानी सेना के जिहादी खुसपैठियों की शकल में भेजे जा रहे थे तब पाकिस्तानी सेनिकों ने परफिले मौसम का फायदा उठा कर अपना डेरा जमा लिया था और वहां से वो भारती सेनिकों को निशाना बना रहे थे इन चोटियों बर बैठे पाकिस्तानी सेनिकों की खुसपैठ को तुरंत बेदखल करने का एक ही रास्ता था उन्हें हवाई हमलों से तहस्त नहस करना लेकिन भारती लड़ाकों विमानों में सटीक निशाना लगाने वाली शक्त प्रणालिया नहीं थी तब इस्राइल ने इन सभी सेनिकों की आपूर्ती बीना समय कवाए भारत को दी कहा जाता है कि उस बक इस्राइल के ऊपर कई देशों का दबाब भी था कि वो करगल युद्ध में भारत की मदद ना करे लेकिन इस्राइल ने इन दबाबों के बावजूद भी भारत की मदद की गर्गिल युद ने भारत और इस्राइल के रिष्टों को और मजबूत कर दिया था गर्गिल युद ने इस्राइल को भारत का करीबी देश बना दिया था मानो इस्राइल ने दुनिया भर को संकेत दे दिया था जिवो आतंकवाद कतय परदाश नहीं कर सकता इस्राइल आज भी भारत को रक्षा समेर कई शेत्रों के लिए आधुनिक तक्नीक दे रहा है जिस कर्म जोशी के साथ इस्राइली प्रधान मंत्री नेतन याहू ने पीम मोदी का स्वागत किया था और भारत को अपना मित्र बताया था उसे साथ पता छलता है इस्राइल हमेशा से भारत की मदद करता आया है और इस दोश्टी के नए आयाम अभी लिखे जाने बाकी हैं और उम्मीद है कि आगे आने वाले वक्ट में हिंदूस्तान के पास ऐसे कई हत्यार होंगे जो अपने दुश्मनों को नेस्ता नाबूत करने के लिए काफी होंगे बिर रिपोर्ट जुनाता टीवी 1990 केस करगिल वार के दौरान बहुत सारी ऐसी बाते आई सामने जो हर किसी के जहन में बस गई लेकर उन में से एक चीज़ थी जो आज भी लोग उसे याद करते हैं और वो है वो फोर्स तोप का इस्तमाल पहली बार 1999 में वो फोर्स तोप का इस्तमाल हुआ था जिसने इस जीत में एक अहम भोमिका निभाई थी करगल युद एक ऐसा युद था जिसके लिए हिंदुस्तान बिल्कुल भी तयार नहीं था या युँ कहें कि ये युद पाकिस्तान के धोके का परिणाम था और ये भारत पर धोपा गया था करगल के युद में याद करने के लिए बहुत सारी अच्छी और बुरी बाते हैं लेकिन करगल की जंग को बोफोर स्तोप के लिए भी जाना जाता है पहली बार युद में इस्तिमाल में उतारी गई बोफोर स्तोप करगल में सबसे ज़ादा कारगर साबित हुई दरसल पाकिस्तानी सैनिकों ने करगल की चोटियों पर कबजा कर रखा था वो पहार की चोटियों पर बने बंकरों में छिपे थे और भारती सैनिकों पर भारी पड़ रहे थे क्योंकि उचाई पर होने की वजह से भारतीय फौज उन तक पहुच नहीं पा रही थी और जब भी भारतीय जवान चोटि पर कबजा करने के लिए चड़ाई करते तो उपर बैठे दुश्मन उन्हें आसानी से निशाना बना लेते थे ऐसे हालात में वो फोर्स तोप सेना के बड़े काम आई वो फोर्स ने पहार की चोटियों पर बने बंकरों को उड़ा दिया था तोप की बंबारी की ओट में भारतीय सैनिक दुश्मन की चौकियों के करीब जा पाये थे गेम चेंजर साबित हुई थी वो फोर्स करगिल की लड़ाई में वो फोर्स तोप गेम चेंजर साबित हुई वो फोर्स की लगभग 24 किलोमेटर की मारक शमता है तोप की मारक शमता अपग्रेट की गई है इसे टार्गेट के हिसाब से सेट किया जा सकता है विवादित सौदेबाजी में खरीदे गए इन तोपों का 1999 की लड़ाई में पहली बार इस्तमाल किया गया था करगिल वोर के समय भारत के पास बहुत सीमित मात्रा में गोले थे वो फोर्स अब उचे पहाडों पर सेना की मुख़्ी ताकत है आईए एक नज़र दालते हैं कि बोफोर्स तोप की खोबियां क्या है बोफोर्स तोप की गिंती दुनिया के सबसे घातक तोपों में होती है बोफोर्स तोपें 27 किलिमीटर की दूरी तक गोले दाग सकती है हलके वजन के कारण इसे यो दुभूमी में कहीं भी तैनात करना और वहां से ले जाना और लाना आसान होता है 155 मिलिमीटर लंबी बैरल वाली ये तोप एक मिनट में 10 गोले दागने की ताकत रखती है तोप की सबसे बड़ी खासियत इससे माइनस 3 डिग्री से लेकर 70 डिग्री के उचे कोंड तक फायर करने की है इस खासियत से ये तोप पहाड़ी इलाकों में बहुत उप्योगी साबित होता है बोफोर्स में 68 होर्स पावर के दो इंजन है हर इंजन की फ्यूल केपसिटी 22 लीटर है रात में भी टार्गेट पर हमला करना आसान हो जाता है पहाड में दुश्मन से लड़ने के लिए बेहतरी नहत्यार है लोकेशन का पता चलने पर इस ते निशाना साधा जा सकता है इस तोब की खरीद से जुड़े विवात के बाद सरकार ने तोब बनाने वाली कमपनी को ब्लैक लिस्टिट कर दिया था इस वज़े से काफी वक्त तक गोले और एने सामानों के आपूर्ति नहीं हुई लेकिन अब सरकार ने बोफोर्स को काली सूची से हटा कर इसके रखरिखाओ पर ध्यान देना शुरू कर दिया है बेशक बोफोर्स की खरीदारी में दलाली के आरोप लगे लेकिन आज तक यानी 28 साल के बाद भी इसमें कोई गिरफतारी नहीं हुई है लेकिन इस तोब की वज़े से भारत को करगिल के जंग को जीतने में आसानी हुई और जानमाल का कुछ कम नुक्सान हुआ ब्यूरो रिपोर्ट जनता टीवी जे अब मसला हत्यारों के साथ साथ उन गोला बारूद का है क्योंकि जिस तरीके से गोला बारूद की अगर हम बात करें तो उसमें अब क्याक की एक रिपोर्ट सामने आती है और क्याक की रिपोर्ट ये कहती है कि महस दस दिन का आसला हमारे पास है इस रिपोर्ट को देखे भारतिय सिना गुलाबारूत की भयंकर कमी से जूच रही है खास कर तोपों के गोलों की भारी कमी है आलम ये है कि युद्ध के 152 प्रकार के विस्पोर्टकों में से 121 पूर्ण युद्ध लड़ने के लिए नियूंतम स्तर की जरुत को भी पूरा नहीं कर पाती नियंतरक एवंग महालेखा परिक्षक यानी CAG की रिपोर्ट से ये खुलासा हुआ है सीना एवंग आयूत फैक्ट्रियों पर संसद में पेश अपनी हालिया रिपोर्ट में CAG ने कहा कि युद्ध अपवेर रिजर्व WWR में पिछले कुछ वर्षों में कोई उल्लेखनी प्रगती नहीं हुई है WWR के तहट पूर्ण युद्ध के लिए 40 दिनों के गोला बारूद के संगरह के जरुवत होती है CAG ने पिर पोर्ट पे कहा के 152 तरह के गोला बारूदों में से केवल 31 यानि की 21 फिसदी ही मन्जूरी के स्तर पर मिला संतूलित 121 तरह का गोला बारूद मन्जूरी स्तर से अभी भी काफी नीची है रक्षा मंत्राले द्वारा अनुमोदित मानुकों के मुताबिक भारतिय सेना को भिषन युद्ध के लिए कम से कम 40 दिनों का गोला बारूद रखना होता है सेना ने गोला बारूद का स्तर तै किया है जिसे नियुन्तम सुईकारे जोखिम स्तर यानी M.A.R.L. कहते हैं जिसके हिसाब से 20 दिनों के युद्ध के लिए गोला बारूद रखना जरूरी है लेकिन C.A.G. ने पाया कि कई विस्पोटकों के मामले में इस अस्तर का भी खयाल नहीं रखा गया C.A.G. ने सेना को मार्च 2013 से लेकर अब तक अपर्यात्र मात्रा में गोला बारूद की आपूर्ति के लिए ओडिनेंस फैक्ट्री बोर्ड यानी OFB को फटकार लगाई है C.A.G. ने कहा कि उसने साल 2015 में विस्पोटक प्रबंधन पर एक रिपोर्ट में गहरी चिंता जताई थी लेकिन OFB द्वारा WWR विस्पोटको की आपूर्ति की उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए कोई उलेक्णिय सुधार नहीं किया गया रिपोर्ट के मुताबिक OFB द्वारा निर्मान लक्ष को चूकने का काम जारी है इसके लाबा ओर्डिनेंस फैक्टरी बोर्ड को छोड़ कर अन्नी कमपनियों से खरीद से संबंधित अधिकांश मामले जनवरी 2017 से ही लटके हुए हैं जिसके शुरुवात सेना मुख्याले ने 2009 से 2013 के दौरान की थी C.A.G. की रिपोर्ट में इसका भी खुलासा किया गया कि गोला बारुद की ब्रें कहे जाने वाले फ्यूज की भार किललत गहरी चिंता की बात है फाइरिंग के ठीक पहले फ्यूज को गोले में फिट किया जाता है रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि सेना के पास उच्च शम्ता वाले 83 फिसदी विस्पोटक इस्तमाल करने लायक नहीं है क्योंकि इनके लिए फ्यूज ही नहीं है नियंत्रक एवं महालेखा परिक्षक ने चार पंडूपी रोधी वाहक युद्धक पोत के निर्मान में असाधारन देरी के लिए नौसेना को आड़े हाथो लिया संसर में पेश की गई क्याक की रिपोर्ट में कहा गया है कि नौसेना को सुपूर्थ किये गए चार युद्धक पोतों में जरूरी अस्तर और संसर परणाली नहीं लगाई गई जे यह बात तो यहां सामने आती है कि किस तरीके से इसमें एक अंदेखी हो रही है को कैप की रिपोर्ट जो सामने आई लेकर उससे इतर अगर मौझूदा दौर में हम यह बात करें कि मौझूदा दौर में हम हैं कहां हम चीन और सामरिक दृष्टिकों से पाकिस्तान को ट अमरिक नजरिये से भी यही वज़ा है कि भारत आज अपने पडोसियों के लिए जुनौती बन गया है और आए दिन भारत को कभी LOC यानि Line of Control और कभी LAC यानि Line of Actual Control पर तनावपुर्ण माहौल का सामना करना पड़ता है कभी पाकिस्तान गुसपैट के जरीए हमारी आंतरिक शांती को बिगाड़ने की कोशिश करता है तो कभी चीन अपनी चोहदी को लांग कर हमारी सीमा में घुसने की कोशिश करता है और हमारी जमीन पर अपना हक जताता है जिसको लेकर सीमा पर हालाद अक्सर बिगड़ जाते आईए जानिये जरा कि भारत सामरे कलिहास से इन दोनों देशों के सामने टिकता कहा है या ये दोनों देश भारत के सामने टिकते कहा है बात अगर सैनिकों की की जाए तो भारत के पास 13,25,000 सैनिक है तो चीन के पास 23,35,000 सैनिक है वहीं पाकिस्तान के पास 6,20,000 सैनिक है 45,000 रिजर्ब सैनिक हैं। चीन के पास 23,000,000 हैं तो पाकिस्तान के पास 5,000,000,000 हैं। रक्षा बजट की बात करें तो भारत का रक्षा बजट तिरपन अरब डॉलर का है। चीन का रक्षा बजट 161 अरब डॉलर का है और पाकिस्तान का रक्षा बजट 9 अरब डॉलर का है। सेनी रैंक की बात करें तो भारत की फौज रैंक नमबर 4 पे आती है चीन 3 नमबर पर और पाकिस्तान 13 नमबर पर बात अगर टैंक की करें तो टैंक 4,426 भारत के पास हैं चीन के पास 9,150 हैं तो पाकिस्तान के पास 2,924 हैं बात अगर आर्टिलरी की करें तो भारत के पास 290 हैं, चीन के पास 1170 और पाकिस्तान के पास 465 रॉकेट प्रोजेक्टर्स की अगर बात करें तो भारत के पास 292 हैं, चीन के पास 1170 हैं और पाकिस्तान के पास 134 है जी ये स्थिती है मौझूदा दौर में कि हिंदुस्तान को आखे दिखाने वाले मुल्क ये समझ लें कि पराक्रम के दृष्टी कौन से हिंदुस्तान किसी से पीछे है नहीं तो ऐसे में अब दुश्मनों को मुहतोर जवाब दिया जा सकता है बश्र थे असलाह भरपूर हो पेशकर्ष में आज के लिए बस इतना ही दीजे जासत समस्कार